हलो फेर्ट्स इंग्लिस विस्ट रजय के आपके अपने यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो में हम सौर्ट इंग्लिस सेंटेंस की प्रेक्टिस करेंगे जिसमें हम एक नए इस्ट्रक्चर वाट गोश्च प्लस वर्ब के फर्स फार्म से इसे हम इंग्लिस में कहेंगे वाट गोश्च पीक इंग्लिस इसका मतलब होता है अंग्रेजी बोलने में क्या जाता है नेक्स सेंटेंस है अंग्रेजी बोलने में कुछ नहीं जाता है इसे हम इंग्लिस में कहेंगे नथिंग गोश्च पीक इंग्लिस इसका मतलब है इसका मतलब है मुझसे बात करने में क्या जाता है अगरा sentence है सुनने में क्या जाता है जिसे हम English में कहेंगे what goes to hear or listen जिसका मतलब है सुनने में क्या जाता है what goes to hear or listen what goes to hear or listen का मतलब है सुनने में क्या जाता है next sentence है कहाने में कुछ नहीं जाता है इसे हम English में कहेंगे nothing goes to say nothing goes to say इसका मतलब है कहने में कुछ नहीं जाता है हमारा next sentence है वीडियो देखने में क्या जाता है इसे हम English में कहेंगे what goes to watch the video what goes to watch the video का मतलब है वीडियो देखने में क्या जाता है और अगला sentence है वीडियो को लाइक करने में कुछ नहीं जाता इसे हम English में कहेंगे Nothing goes to like the video Nothing goes to like the video का मतलब है वीडियो को लाइक करने में कुछ नहीं जाता अगला sentence है पढ़ाई करने में क्या जाता है इसे हम English में कहेंगे What goes to study what goes to study का मतलब है पढ़ाई करने में क्या जाता है तो इस तरह से हम what goes to plus verb के first form का यूज करके हम लोग इस तरह के बहुत सारे वाक के बना सकते हैं तो आज की वीडियो में हमने कुल art sentence की practice की तो इस तरह से हम लोग और बहुत सारे sentence बना सकते हैं तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो please like the video and do subscribe the channel and share the video with your friends और वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए bye bye take care thanks for watching